नमस्कार, जय श्री माता जी। होम्यो मदर टिंचर सीरीज के इस आज के वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, गैस्ट्रिक डिसऑर्डर के ऊपर हम चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे Homeopathy की एक बहुत ही शानदार, इफ़ेक्टिव और deep acting medicine mother tincture के रूप में, जिसका प्रयोग करके आप अपनी एक ऐसी समस्या से निजात पा सकते हैं जिससे शायद आप सालों साल से भी परेशान हों। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं एक ऐसी डिसीज़ की, एक ऐसी तकलीफ़ की जो लगभग हर चौथे पांचवें भारतीय को है, किसी न किसी रूप में हर कोई इससे पीड़ित है। आज की आधुनिक जीवन शैली में शायद इससे बच पाना बहुत कठिन है, मगर एक अच्छे ट्रीटमेंट के साथ, उचित आहार विहार के साथ आप इसको बिल्कुल कंट्रोल कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक रख सकते हैं, जिससे कि आप स्वस्थ रहेंगे और निश्चित तौर पे आपको इसका लाभ मिलेगा। तो आइए इस वीडियो के बारे में बताने से पहले, इस प्रश्न का उत्तर देने के पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा नाम Dr Krishna Harjani है। मैं Chhindwara मध्य प्रदेश से हूं, होम्योपैथ हूं और आज के इस वीडियो में आपके इस प्रश्न का आपको ज़रूर उत्तर मिल जाएगा कि Homeopathy में गैस्ट्रिक टॉनिक भी कोई ऐसी मेडिसिन आती है जो गैस्ट्रिक के बहुत सारे सिम्टम्स पर, बहुत सारी समस्याओं पर एक साथ काम करती है और बहुत ही फास्ट इफ़ेक्टिव ट्रीटमेंट है इसका। तो आइए हम बात करते हैं इस मेडिसिन की। सबसे पहले हम इस मेडिसिन के सिम्टम समझ लें, गैस्ट्रिक डिसऑर्डर के सिम्टम समझ लें, क्योंकि Homeopathy एक चिकित्सा विज्ञान है, एक सिम्टम सिम्टम्स पे आधारित पैथी है। यदि आपके डिसीज़ में सिम्टम्स होंगे तभी आप इस मेडिसिन का पूरा लाभ ले पाएंगे, यह मेडिसिन प्रॉपर वर्क करेगी और आपको जल्दी अच्छा करेगी। यदि आपके लक्षण इस मेडिसिन से मैच नहीं करते हैं तो हो सकता है आपको या तो आंशिक लाभ होगा या लाभ न हो। तो पहले समझ लेते हैं इस मेडिसिन के क्या सिम्टम्स हैं। इस मेडिसिन का सिम्टम है पहला लॉस ऑफ एपेटाइट, यानी कि भूख का कम लगना या न लगना। जैसे कि मान लीजिए कोई व्यक्ति नॉर्मली चार रोटी, तीन रोटी या पांच रोटी खाता है, भी वो दो रोटी पे आ जाए, एक पे आ जाए, वो सामान्य उसकी जो भी खुराक है वो खुराक से जब वो कम खाता है तो हम उसे साइंटिफिक लैंग्वेज में लॉस ऑफ एपेटाइट कहते हैं। दूसरा इसका सिम्टम है ऑब्स्टिनेट Constipation, जिद्दी कब्ज। बहुत समय से कब्ज से लोग परेशान रहते हैं, लंबे समय से क्रोनिक डिसीज़, जहां पर उन्हें चूर्ण इत्यादि दवाइयां वगैरह लेने की आदत पड़ चुकी होती है। इस तरह के कब्ज़ में मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है, यह इसका प्रमुख लक्षण है। इसके बाद हम बात करेंगे पायरोसिस। पायरोसिस का मतलब होता है, हिंदी में इसे अम्लपित्त कहते हैं और सामान्य भाषा में आप इसको एसिडिटी या Hyper Acidity कहते हैं। जैसे ही मैंने यह नाम लिया Hyper Acidity, तो आपको कुछ भी आगे बताने की ज़रूरत शायद न पड़ी हो, क्योंकि कभी न कभी इस रोग से, इस परेशानी से, इस दुख से, इस तकलीफ़ से हर कोई पीड़ित रहा है। आजकल जिस भी तरीके की जीवन शैली हम लोग जी रहे हैं, उसमें शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति हो, शायद ही कोई ऐसा एडल्ट हो जिसे एसिडिटी का सामना न करना पड़ा हो। और यहाँ पर हम Hyper Acidity के लिए भी आपको मेडिसिन बता रहे हैं, जिसमें आप बहुत ही जल्दी इससे छुटकारा पा लेंगे। इसमें पेट में जलन, खट्टी डकारें, खट्टे पानी का मुंह में आना, उल्टियाँ होना, दांत खट्टे हो जाना, इस तरह के लक्षण भी आते हैं। इसके अलावा ठीक ठीक कमजोरी तो नहीं, पर इस पेशेंट को, इस डिसीज़ में, इस मेडिसिन के सिम्टम में हमने यह पाया कि कमजोरी तो नहीं होती, मगर उस पेशेंट को अंदर से कहीं ना कहीं लगता है कुछ कपकपी जैसा, वीकनेस जैसा, अंदरूनी एक वीकनेस, एक कपकपी फीलिंग आती है। तो आइए इस मेडिसिन के आपने सिम्टम समझ लिए। अब थोड़ा सा इस पे भी बात कर लेते हैं कि यह गैस्ट्रिक डिसऑर्डर या Hyper Acidity या Constipation या लॉस ऑफ एपिटाइट के कॉसेस क्या हो सकते हैं, कारण, संभावित कारण क्या हो सकते हैं। यूँ तो इसकी बहुत लंबी लिस्ट बनाई जा सकती है, जो सारी बातें इस एपिसोड में कर पाना संभव नहीं है। फिर भी हम मुख्य मुख्य कॉसेस को ज़रूर आपको बताना चाहेंगे। जैसा कि पहला कारण है सेडेंट्री लाइफ। आज का जो आधुनिक जीवन शैली है, जिसे कहते आधुनिक हैं, मगर इसका जो रूप है वो दिन प्रतिदिन ख़राब होता जा रहा है। लोग बहुत देर रात तक जागते रहते हैं, सुबह देर तक सोते रहते हैं, खाने का कोई समय नहीं है, ना खाना खाने का कोई समय नहीं, सोने का कोई समय नहीं, एकदम अस्त व्यस्त लाइफ है लोगों की, जिसके चलते हमारा जो डाइजेशन सिस्टम है वह पूरी तरह से कोलैप्स हो जाता है या डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक तरीके से काम नहीं करता, जिसके चलते हमें यह समस्या आती है। दूसरे कॉज में यदि देखें तो लोग शराब का अत्यधिक सेवन कर रहे हैं, चाय कॉफ़ी बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, इसकी वजह से भी यह तकलीफ़ होती है। आज के दौर में एक और तरह का एडिक्शन है जो कि मेडिसिन का एक एडिक्शन है। बहुत सारे लोग बहुत सारी दवाइयाँ खा रहे हैं डॉक्टर के कहने पर या अपने मन से। बहुत सारी दवाइयाँ जब वो लेते हैं तो उसका हमारे पाचन तंत्र पर, हमारे डाइजेशन सिस्टम पर, हमारे स्टमक पर बहुत ही नेगेटिव इफ़ेक्ट आता है, जिसकी वजह से हमें गैस्ट्रिक डिसऑर्डर, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम आती है। और अंत में यदि आप मुख्य कारण समझें तो गैस्ट्रिक डिसऑर्डर का हमारे ठीक तरीके से पाचन न हो पाने का मुख्य कारण यदि है तो वह आज की जीवन शैली के चलते मानसिक तनाव। आदमी एक दौड़ में जुटा हुआ है, दिन प्रतिदिन सुबह से रात तक उसका माइंड जो है एकदम तनाव में है, टेंशन में है, भविष्य की बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी है, टेंशन है, क्या होगा वगैरह वगैरह इस तरह। तो जो तनाव है ये हमारे डाइजेशन सिस्टम पर बहुत नेगेटिव इफ़ेक्ट डालता है। ये इस तरह के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से गैस्ट्रिक डिसऑर्डर या Hyper Acidity का सामना आपको करना पड़ता है। अब आइए हम बात करते हैं इसके Homeopathy ट्रीटमेंट की, Homeopathy Mother tincture की, जो इस तरह के लक्षणों को पूरी तरह ठीक कर सकता है। तो जो मैं आपको मेडिसिन बता रहा हूँ उसका नाम आप लिख लें, पहले उसके डोज समझ लें, क्योंकि डोज में ही इस मेडिसिन का एक तरह से पूरा असर छिपा हुआ है। यह मेडिसिन बहुत सारी डिसीज़ में काम आती है। डोज यदि बदल देते हैं तो वह अलग डिसीज़ के लिए अलग तरीके से काम करने लगती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, गैस्ट्रिक डिसऑर्डर के लिए इस मेडिसिन का, इस मदर टिंचर का डोज है five drops medicine in half cup of water three times daily, यानी कि आधा कप पानी में आपको पाँच बूंद दवाई घोलनी है और उसको दिन में तीन बार लेना है। लगभग पंद्रह से बीस दिन तक आप इसको लेंगे, आपको बहुत राहत मिलेगी। यदि आप ज़रूरत समझें तो इसको एक महीना भी ले सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये बहुत आसानी से Homeopathy की शॉप में आपको मिल जाएगी। जर्मनी की आप प्रेफर करें, जर्मनी की लें, यदि नहीं मिलता तो आप इंडियन भी ले सकते हैं। इंडियन भी बहुत अच्छी मेडिसिन आने लगी हैं। अब हम आपको बता दें कि सिर्फ मेडिसिन खाने से आप अपनी जिम्मेदारी से मुक्त नहीं हो सकते। आपको बताए गए कारणों को दूर करने के लिए भी यथासंभव जो भी आपसे पॉसिबल है, आप अपना खाने पीने का, सोने का, उठने का कुछ डिसिप्लिन बनाएं, कुछ समय बनाएं, उस पर काम करें। जो आप खा रहे हैं, जो आप पी रहे हैं, उसको नियंत्रित करें और मानसिक तनाव से बचें। यदि आप इन चीज़ों को करवाने में थोड़ा भी आपने कंट्रोल किया तो ये दवाई आपके लिए संजीवनी बूटी का काम करेगी, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। चलते चलते मैं आपको आज का एक, एक एक्स्ट्रा टिप दे देता हूँ। यह जो मेडिसिन है इसकी एक वर्ल्ड फेमस जो क्या बोलना चाहिए, इसकी ख्याति है, जो इसका नाम है यह मेडिसिन का, वह शराब की आदत को छुड़ाने के लिए भी इस मेडिसिन का प्रयोग किया जाता है। जी हाँ, यदि इसी दवाई को हम इसका डोज चेंज कर दें तो यह एक और काम करती है, जिससे कि सालों पुराने लोगों की शराब पीने की यदि आदत है, बहुत सारे लोग जो बिना शराब के नहीं रह सकते, यदि वो एक बार सोच लें कि उन्हें छोड़ना है तो हमारी यह मेडिसिन उनकी बहुत मदद करेगी और वो निश्चित तौर पे इस आदत से छुटकारा पा लेंगे। उसके लिए 20 बूंद दवाई आधा कप पानी में एक बार सुबह खाली पेट लेनी है और बाकी दो बार खाना खाने के 20 मिनट पहले। तकरीबन तीन से पाँच महीने तक उनको यह मेडिसिन लेनी चाहिए, जब तक कि आदत पूरी तरह से उनको न छोड़ दे या वह आदत को न छोड़ दे। तो चलिए, अब आप इंतज़ार कर रहे होंगे जानने के लिए कि मेडिसिन का नाम क्या है। उस मेडिसिन का नाम है sulphuric acid. Sulphuric acid mother tincture, यानी कि ज़ीरो पोटेंसी क्यू में आपको लेना है। शीशी में लिक्विड मिलता है जिसको आपको लेके अपने घर में लाके रखना है साफ जगह पे और इसका प्रतिदिन प्रयोग करना है। आशा है कि आप इसके अंदर सारी चीज़ें समझ चुके होंगे। आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपको लगता है कि आप यह वीडियो आपके फ्रेंड्स की, आपके रिलेटिव्स की कोई मदद कर सकता है तो इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, आगे के वीडियो यदि आप देखना चाहें Homeopathy के बारे में इफ़ेक्टिव आपको जानकारी मिलती रहे तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि बिना किसी व्यवधान के आप तक ये वीडियो पहुंचते रहें और आपका नॉलेज बढ़ता रहे। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, खुश रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद। फिर मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।